परिचय बच्चो आज हम सामय अवस्था के बारे में जानेंगे भौतिक सामय में किसी निकाई की वह सामय अवस्था समाहित है जिसमें उसका प्रावस्था रूपांतरण होता है उधारण के लिए नमक की घुलन शीलिता जल का वाशपी करण आदी केल्शियम कार्बोनेट का विक्टन या हाइडोजन और आयूटीन के बीज अभिक्रिया जैसी रासाइनिक प्रक्रियाओं में सामय रासाइनिक साम में कहलाता है सामाने भौतिक सामय अवस्थाएं हैं ठोस और द्रव, द्रव और कैस, ठोस और कैस समांगी सामय अवस्थाओं में अभिकारक और उत्पाद समान प्रावस्था में होते हैं, जबकि रासाइनिक सामय अवस्थाओं में अभिकारक और उत्पाद अलग-अलग प्रावस्थाओं में होते हैं, इसलिए इस पूरे मॉड्यूल में हम सामय अवस्था के बारे में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे। सामय अवस्था इस्थिरांग के अनुप्रयोगों की चर्चा करना। ठेरी हुई प्रतीत होती है। निकाई की ये अवस्था जिसमें कोई नेट परिवर्दन नहीं होता है। सामय अवस्था कहलाती है। ठोस द्रव सामय अवस्था। जब एक शुद्ध ठोस पदार्थ को गर्म किया जाता है तो ये एक निश्चित तापमान पर द्रव में परिवर्तित होने लगता है। इस तापमान पर पदार्थ की ठोस और द्रव अवस्थाएं दाप की दी गई दशाओं के तहट से अस्तित्व में होती हैं। वायू मंडलिय ताप किसी शुद्ध पदार्थ के लिए वह ताप जिस पर ठोस और द्रव अवस्थाएं से अस्तित्व में होती हैं। पदार्थ का सामान गलनांग या सामान हिमांग कहलाता है। गलनांग पर ठोस पदार्थ पदार्थ की द्रवावस्था के साथ समयावस्था में होता है। ये मानते हुए कि बर्फ और जल को 273 केल्विन यानि बर्फ के गलनांग पर एक पून रुपेंड रोधी थर्मस फला इस निकाय का एक रोचक अभिलक्षन ये है कि तापमान तथा बर्फ और जल के द्रवेमान इस्थिर रहते हैं। ये बर्फ और जल के बीच गतिक साम में दर्शाता है। चुकि बर्फ और जल के द्रवेमान में कोई परिवर्दन नहीं होता है। इसलिए बर्फ से जल में जाने वाले अणों की संख्या, जल से बर्फ में जाने वाले अणों की संख्या के बराबर होती है। इस प्रकार सामय अवस्था पर गननांग की दर पराबर हिमांग की इस सामे को समझने के लिए आये एक बंद पात्र में जल के वाशपी करन का उधारन लेते हैं जब जल की थोड़ी सी मात्रा को कमरे के तापमान पर एक निर्वातित पात्र में लिया जाता है तो ये वाशपीत होने लगता है सबसे पहले पात्र के भीतर कदाप पढ़ता है जैसे ही गैस प्रावस्था में अणुओं की संख्या बढ़ती है ये जल की सतह से टकरा कर इसे ग्रहण कर लेते हैं ये संगनन कहलाता है प्रारम्भ में संगनन की दर वाशपी करण की दर से कम होती है लेकिन गैस प्रावस्था के अणों में प्रिद्धी के साथ संघनन की दर बढ़कर वाश्पी करण की दर की बराबर हो जाती है इस अवस्था में ये कहा जाता है कि सामे स्थापित हो गया है इस प्रकार सामे अवस्था में वाश्पी करण की दर बराबर संघनन की दर ठोस प्रावस्था से गैसिये प्रावस्था तक सीधे मात्यमिक द्रव प्रावस्था से होकर गुजरे, बिना ही इस्था नांतरन की प्राक्रिया उर्धवुपातन कहलाती है। इसके विपरीत किसी गैस को सीधे ठोस में परिवर्थित करने की प्राक्रिया निक्षेपन कहलाती है। आईए शुश्क बर्फ का उधारन देखें। द्रवो में ठोस या गैसों की घुलनशीलता संबंधी साम में द्रवो में ठोस। विलियन जिसमें और अधिक विलैकन ना घुल सके संत्रिप्त विलियन कहलाता है। उधारन के लिए यदि हम जल में लगतार चीनी मिलाते रहें तो एक अवस्था ऐसी आती है जब और अधिक चीनी जल में नहीं घुलती है। संत्रिप्त विलियन सामे की अवस्था समरूप होता है। जब द्रव में चीनी की घुलंशीलता की दर अफक शेपन की दर के बराबर होती है तो सामे अवस्था स्थापित कही जाती है। ये सामे अवस्था प्रकृती गतिक होती है। इसे रेडियो एक्टिव ताहीन चीनी के संत्रिप्त विलियन में रेडियो एक्टिविता युक्त चीनी की कुछ मात्रा मिला कर प्रमाडित किया जा सकता है। ये अवलोकन किया गया है कि विलियन और रेडियो एक्टिव ताहीन, चीनी भी रेडियो एक्टिव हो जाती है। द्रवों में गैस सिब, जब एक कोल्ड रिंग की बोतल खोली जाती है, तो उसमें घुली हुई कारबन डायोकसाइड बहुत तेजी से बाहर निकलने लगती है। ये एक सामय अवस्था इस्थिती को दर्चाती है। दिये गए टाप पर गैसी अवस्था में विलाई के अणों और द्रव में खुले अणों के बीच एक सामय अवस्था होती है। इसे निम्न प्रकार से व्यक्त किया जा सकता है। द्रव में गैस की विलेता पर दाप के प्रवाव को हैंडी के निम्न दौरा व्यक्त किया जाता है। इस नियम के नुसार, दिये गए तापमान पर किसी विलाइक के दिये गए द्रविमान में, खुली गैस का द्रविमान विलाइक के ऊपर गैस के दाप के सीधे समानुपाती होता है, M सीधे समानुपाती है, P के, M बराबर K P, किसी द्रव में गैस की विलेता तापमान में भौतिक प्रक्रम में शामिल समय अवस्था के समाने लक्षन 1. समय अवस्था पर निकाई के मापने योग के गुण धर्मनिस्थिर होते हैं 2. समय अवस्था पर दो विप्रेत प्रक्रमों के बीच गतिक संतुलन होता है 3. केवल बंद निकाय में ही सामय अवस्था प्राप्ट की जा सकती है 4. जब सामय अवस्था प्राप्ट हो जाती है तो सामय अवस्था में शामिल पदार्थों की सांद्रता सहित एक वेंजक मौजूद होता है जो दिये का इतापान पर एक स्थिर्मान पर पहुंचता है पर सिल्मा तक हो चुका है. रासायनिक प्रक्रमों में सामय आवस्था गतिक साम में. अभिक्रियाएं जिन में अभिकारकों को पुनह बनाने के लिए उत्पाद अभिक्रिया नहीं करते हैं. अनुत क्रमनियें अभिक्रियाएं कहलाती हैं. उधारण के लिए सिल्वर नाइट्रेट सोडियम क्लूराइट के साथ अभिक्रिया करके सिल्वर क्लूराइट और सोडियम नाइट्रेट बनाता है अभिक्रियाईं जिन में अभिकारगों को पुनह बनानी के लिए उत्पाद अभिक्रिया करते हैं उत्क्रम्णिये अभिक्रियाई कहलाती हैं. उत्क्रम्णिये अभिक्रियाओं को विप्रीत दिशाओं की ओर संकेत करते दो तीर खीच कर निरुपित किया जाता है. उधरन के लिए हाइड्रोजन आयुडीन के साथ अभिक्रिया करके हाइड्रोजन आयुडाइट बनाता है. वो अवस्था जिस पर अभिकारकूं और उत्पादों की सांद्रता में और परिवर्तन नहीं होता है, रासाइनिक सामे अवस्था कहलाती है. सामे अवस्था पर अग्रिम अभिक्रिया की दर, प्रतीब अभिक्रिया की दर के बराबर होती है. रासाइनिक सामे प्रकृती में गतिक भी होता है, क्योंकि अभिक्रिया सामे अवस्था पर रुकती नहीं है. जब अग्रिम और प्रतीब अभिक्रियाओं की दरें समान हो रासाइनिक प्राक्रमों में सामय अवस्था गतिक साम में आईए उधारन की साहिता से सामय अवस्था की व्याख्या करें जब केल्शियम कार्बोनेट को एक बंद निर्वातित पात्र में 1073 केल्विन तक गर्म किया जाता है तो ये केल्शियम ऑक्साइड और कार्बन डायोक्साइड कैस उत्पर्न करने के लिए अब घटित होने लगता है कार्बन डायोक्साइड दाब में व्रिधी करती है दाब में व्रिधी लगातार होती है क्यूंकि अभिक्रिया आगे बढ़ती रहती है और अंत में स्थिर हो जाती है और तब तक स्थिर रहती है जब तक तापमान स्थिर रहता है ये प्रतीत होता है कि अभी क्रिया एक ठेराव पर आ गई है हालकि CACO3 अभी भी उपस्थित रहता है ये दर्शाता है कि निकाई ने सामय अवस्था प्राप्त कर ली है रासाइनिक सामयवस्था का नियम और रासाइनिक इस्थिरांक, द्रव्य अनुपातिक क्रिया के नियम के अनुसार, इस्थिर्टाप पर किसी रासायनिक अभिक्रिया की तर अभिकारक अव्यवों के आन्विक सांद्रण के गुडनफल के सीधे अनुक्रमन उपाती होती है। साथी प्रतेक सांद्रण पत की खात कमान रासायनिक समीकरण में उस अव्यव के संख्यात्म गुडांक के बराबर ह आईए एक साधारण उतक्रमन अभिक्रिया पर विचार करें। निम्न प्रकार की सामान अभिक्रिया के लिए सामय वस्था इस्थिरांग के लिए विचार को निम्न प्रकार से लिखा जा सकता है। सी इंगित करता है के को अर्थात के सी को मोल प्रती लीटर की सांद्रताओं में व्यक्त किया जाता है। समांग सामय वस्था सामय वस्था इस्थिरांग को केपी द्वारा दर्शाया जाता है। आदर्श गैस समिकरण है पी वी पराबर एन आर टी पी बराबर एन बटे वी आर टी जहां पी पास्कल में दाब एन गैस के मोलों की संख्या वी एम घन में आयतन है। पी केलविन में तापमान है और आर पराबर 0.831 बार लीटर प्रती मोल केलविन। एन बटे वी को मोल प्रती लीटर में सांध्रता सी के रूप में और पी को बार में व्यक्त किया जा सकता है। इसलिए पी पराबर सी आर टी। सामान अभिक्रिया के लिए के पी का मान है जहां सी, डी, ए और बी के करमशा पी सी, पी डी, पी ए, पी बी आशिक दाप है। और इसे हल किया जा सकता है के पी और के सी के बीच संबंध है। के पी और के सी गुणा आर टी की खात डेल्टा एन जहां संतुलित रासाहिनिक समिकरण में डेल्टा एन बराबर गैसिये उत्पादों के मोलों की संख्या, गैसिये अभिकारकों के मोलों की संख्या, दाप को बार में व्यक्त किया गया है। विश्मांग सामय वस्था ही विश्मांग सामय वस्था इस्थिरांग के लक्षन सामय वस्था इस्थिरांग का मान अभिकारी अव्यवों की प्रारंबिक सांद्रता पर निर्भन नहीं करता है सामय अवस्था इस्थिरांग का मान ताब बदलने के साथ बदलता है उत्क्रम्निय अभिक्रिया के लिए उत्क्रम अभिक्रिया के सामय अवस्था इस्थिरांग अगरवर्ती अभिक्रिया के सामय अवस्था इस्थिरांग का वित्क्रम होता है सामय अवस्था इस्थिरांग उत्प्रेरक की उपस्तिती पर निभर नहीं करता है यदि सामय अवस्था इस्थिरांग को संद्रता के पदों में व्यक्त किया जाता है तो विभिन अभिक्रियाओं के लिए इसके मात्रक अलग-अलग होते हैं अभिक्रिया की सीमा का अनुमान लगाना सामय वस्था इस्थिरांग का परिमार हमें उस सीमा के बारे में बताता है जिसके लिए अभिकारकों को सामय वस्था प्राप्त करने से पहले उत्पादों में रुपान दरित किया जाता है. अभिक्रिया की दिशा का अनुमाल लगाना QP द्वारा दर्शाय जाता है सामानने अभिक्रिया के लिए यदि QC केसी से अधिक है तो नेट अभिक्रिया पश्च वर्ती दिशा में होती है जो अभिकारकों की दिशा है यदि QC केसी से कम है तो नेट अभिक्रिया अग्रवर्ती दिशा में होती है जो अभिकारकों की दिशा है यदि QC बराबर केसी तो अभिक्रिया सामय वस्था में है अर्थात नेट अभिक्रिया नहीं होती है सामे सांद्रिताओं की गड़न चरण एक सामे के लिए रासायनिक समीकरण लिखें चरण दो अभिक्रिया के लिए सामय वस्था इस्थिरांक व्यनजक लिखें चरण तीन सभी अज्यात सांद्रिताओं को एकल चर एक्स के पदों में व्यक्त करें चरण चार सामय वस्था इस्थिरांक व्यनजक में सामय वस्था सांद्रताओं यानी X के पदों में उसको प्रतिस्थापित करें। चरण पांच, X के लिए समी करण हल करें। चरंड 6. सामय वस्था सांद्रताओं की गड़नां के लिए चरंड 3 के व्यन्जकों में X के लिए प्राप्त किये गए मान प्रतिस्थापित करें. सामय वस्था इस्थिरांग के अभिकरिया भाग फल क्यों तथा गिप्स उर्जा जी के बीच संबन्द। विशिष्ट निर्धारित दशाओं में निकाए से सौतंत्र रूप से उपलब्द उर्जा जिसे उप्योगी कारे में लगाया जा सकता है गिप्स उर्जा कहलाती है. संबन्द है इसे समीकरण एक के रूप में नाम दें जहां ये मान गिप्स उर्जा दर्शाती है. हम जानते हैं कि सामय वस्था पर Q बराबर K और डिल्टा जी बराबर 0 ने समीकरण एक से पुनर्वेस्थित करने पर प्राप्त होता है. ये समीकरण ताप और सामय वस्था इस्थिरांग के मान गिप्स मुक्त उर्जा परिवर्टन से संबन्दित है. सामय वस्था स्थिरांग है. यदि मान गिप्स मुक्त उर्जा में परिवर्टन 0 से अधिक है तो K एक से कम होता है जिससे अगर अभिक्रिया आसान हो जाती है. सामय वस्था को प्रभावित करने वाले कारग सांद्रन, ताप, दाब जैसे प्राचलों के प्रभाव का अधियन लाँशाति लिए सिध्धान्द की मदद से किया जा सकता है. इसके अनुसार यदि एक निकाए सामय वस्था में सांद्रन, दाब या ताप में परिवर्थन के अधिन है, तो सामय वस्था उस दिशा में अगरिसर होती है, जिस दिशा में परिवर्थन का प्रभाव समाम्त हो जाए. सांद्रता परिवर्थन का प्रभाव ला शातलिये सिध्धान्द के अनुसार, जब सामय वस्था वाले निकाए में अवियफ की सांद्रता बढ़ जाती है, तो सामय इस्थानांत्रित हो जाएगा, जिससे मिलाए गए पदार्थ का उप्योग हो सके. बाना की सामय वस्था पर अभिकारकों में से किसी एक अभिकारक को मिलाया जाता है, तो अभिकारकों का उप्भूग करने के लिए सामय अगरी दिशा में इस्थानांत्रित होगा. दूसरी तरफ यदि उत्पादों में से किसी एक उत्पाद को मिलाया जाता है तो उत्पादों का उपभूग करने के लिए साम में उत्क्रम दिशा में इस्थानांत्रित होगा उधारण के लिए नमी वाले दिन हमें ज्यादा पसीना आता है नमी वाले दिन पसीना ज्यादा निकलता है क्योंकि आसपास की वायू में जल वाश्प की मात्रा अथिक होती है और हमारा शरीर जल वाश्प के रूप में जल को नश्ट नहीं कर सकता सामय अवस्था को प्रभावित करने वाले कारण दाप परिवर्तन का प्रभाव लाज शातिलिये सिध्धान्थ के नुसार वाहे दाप में वृध्धी सामय वस्था को इस प्रकार से प्रभावित करेगी कि दाप कम हो जाए इसकार्थ है कि साम में उस दिशा की ओर इस्थानांत्रित होगा जिस तरफ गैसी पदार्थों के मोलों की संख्या सबसे कम है उधारण के लिए यदि हम दाप में वृध्धी करते हैं तो निकाय द्वारा घेरा गया आयतन घट जाता है और प्रती इकाई मोलों की संख्या बढ़ जाती है ये प्रभाव संभारित किया जा सकता है यदि साम में उस दिशा में इस्थानांत्रित होता है जिस तरफ मोलों की संख्या कम होती है इसलिए दाप बढ़ जाता है इस इस्थिति में साम में अग्रिदिशा में अग्रिसर होगा अक्रिये गैस के योग का प्रभाव स्थिर आयतन पर अक्रिये गैस निकाई का कुल दाब बढ़ा देती है लेकिन अभीकारकूं एवं उत्पादूं का आंशिक दाब समान रहता है और साम्यावस्था अपरिवर्तित रहती है स्थिर दाब पर अक्रिये गैस का योग आयतन को बढ़ा देगा इसलिए इस प्रभाव को संभारित करने के लिए साम्ये उस तरफ इस्थरांत्रित होगा जिस तरफ मोनो की संख्या अधिक हो गई है उधारण के लिए स्थिर्दाप पर अक्रिय कहस का योग सामे को उतक्रम दिशा की ओर अग्रिसर करेगा ताप परिवर्तन का प्रभाव रासायनिक सामे वस्था में दो अभिक्रियाएं शामिल होती हैं एक उतपादों के पक्ष में और दूसरी अभिकारकों के पक्ष में होती है यदि एक अभिक्रिया उश्माक्षेपी है तो दूसरी उश्माशोशी होगी उधारण के लिए अगर अभिक्रिया उश्माक्षेपी और उतक्रम अभिक्रिया उश्माशोशी है अब यदि ताप बढ़ाया जाता है, तो साम में उत्करम दिशा की ओर अग्रिसर होता है, क्योंकि ये मिलाए गई उश्मा के प्रभाव को समाप्त कर देता है यदि ताप घटाया जाता है, तो साम में अगरितिशा में इस्थानांत्रित होगा, इसलिए निम्नतापमान अमोनिया के निर्मान के पक्षि में होगा क्या आप जानते हैं? यानि AFOSR द्वारा 2.2 मिलियन डॉलर का पुरस्कार प्रदान किया गया, बुनियादी अनुसंधान पहल BRI पुरस्कार आशान्त प्रवाहों पर तापिये एवं यांत्रिक आसामय अवस्था प्रभावों विशेश रूफ से सीधे संख्यात्मक अनुकरणों, आण्विक प्रयोगों के द्वारा उर्जा विनिमय के लिए मौलिक तंत्र में अध्यन के लिए दिया गया है। निकाई की ये अवस्था जिसमें कोई नेट परिवर्थ नहीं होता है सामय अवस्था कहलाती है। और इसके विप्रीत रुपांतरण निक्षेपन कहलाता है। एक विलियन संत्रिप्त कहा जाता है यदि और अधिक विलै कड़ों को घोला नहीं जा सकता। द्रव्य अनुपाती क्रिया के नियम के अनुसार। स्थेड़ताप पर किसी रासायनिक अविक्रिया की दर अभिकारक अव्यवों के आणविक सांद्रण के गुणनफल के सीधे अनुक्रमानुपाती होती है। साथी प्रतेक सांद्रण पत की घात कमान रासायनिक समिकरण में उस अवियव के संख्यात्म कुणां के बराबर होता है। यदि अभिकारक और उत्पाद एक इही प्रावस्था में हों तो इस थापिच सामयवस्था समांगी सामयवस्थाएं कहलाती हैं। सामयवस्थाएं जिन में शामिल पदार्थ विभेन प्रावस्थाओं में उपस्तित होते हैं। विश्मांगी सामयवस्थाएं कहलाती हैं। सामयवस्था इस्तिरांग के अभिकरिया भागफल क्यूँ और गिप्स उजा जी के बीच संबंध है। सामयवस्थाओं को प्रभावित करने वाले कारक सांद्रण परिवर्तन, दाप परिवर्तन, अक्रिये कैस योग, ताप परिवर्तन और उत्प्रेरक का प्रभाव हैं। प्रभाव हैं।